चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। आज साफ होगी चुनावी तस्वीर, नामांकन वापसी का आखिरी दिन। जय हिमाचल विधानसभा के चुनावों में दो प्रमुख दलों भाजपा और कांग्रेस के कितने बाकी मैदान में रहेंगे, इसकी तस्वीर शनिवार को साफ हो जाएगी। निर्वाचन आयोग के शेड्यूल के अनुसार 29 अक्टूबर नाम वापस लेने की आखिरी तारीख है, इसलिए यही वह दिन है जब बगावत को लेकर दोनों दलों को फिर फैसला लेना है। आपको बता दें कि हिमाचल विधानसभा चुनाव के नामांकन के आखिरी दिन तक कुल 631 प्रत्याशियों ने पर्चा भरा था। इनमें कई सीटों पर भाजपा और कांग्रेस के बागी भी उतर गए हैं। उन्होंने बतौर निर्दलीय प्रत्याशी चुनाव लड़ने का पर्चा दाखिल किया है। आपको बता दें कि वर्तमान में भाजपा के लिए चौदह सीटों और कांग्रेस के लिए बारह सीटों पर निर्दलीय नामांकन के कारण मुश्किलें खड़ी है। फिर हादसे का शिकार वलसाड़ में आगे आई गाय, ट्रेन का अगला हिस्सा टूटा। ये देश की हाईस्पीड ट्रेन वंदे भारत फिर दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। ट्रेन का अगला हिस्सा टूट गया है। यह हादसा गुजरात में पेश आया है। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि गुजरात के वलसाड़ में वंदे भारत ट्रेन के आगे एक गाय आ गई, जिससे उसका अगला हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया। हादसे अतुल रेलवे स्टेशन के पास पेश आया है। वहीं दुर्घटना के बाद ट्रेन को कुछ देर के लिए रोकना पड़ा, जिससे यात्रियों को भी परेशानी पेश आई, लेकिन बाद में ट्रेन को अपने गंतव्य के लिए रवाना कर दिया गया। कुलदीप कुमार को मनाने में सफल रही कांग्रेस, वापस लिया नामांकन। जय हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन वापस लेने के लिए आज अंतिम दिन है। इस बीच कांग्रेस चिंतपूर्णी विधानसभा क्षेत्र से बागी हुए कुलदीप कुमार को मनाने में सफल रही है। वहीं कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष सुक्खू से मुलाकात के बाद कुलदीप कुमार ने आजाद प्रत्याशी के तौर पर अपना नामांकन वापस ले लिया है। इसके साथ ही कांग्रेस ने उन्हें चुनाव प्रचार समिति के सह अध्यक्ष भी घोषित कर दिया है। उड़ान के लिए दौड़ लगाते वक्त नहीं खुला ग्लाइडर, गुजरात की महिला पर्यटक पलायट नीचे गिरी। जी हां, गुजरात की एक महिला पर्यटक ने पुलिस थाना कुल्लू में शिकायत दी है कि वह है कि एक शुभम नाम के एक व्यक्ति के साथ गड़ानी नामक स्थान पर पैराग्लाइडिंग करने गए थे। इस दौरान जब पैराग्लाइडर के पायलट ने उड़ान भरने के लिए दौड़ लगाई तो मौके पर पैराग्लाइड नहीं खुल पाया, जिस कारण वह और पायलट नीचे जा गिरे। आज ब्रह्मास्त्र छोड़ेगी कांग्रेस, चार्जशीट में दस मंत्रियों के नाम। जब विधानसभा चुनाव प्रचार में उतरने से ठीक पहले शनिवार को कांग्रेस ब्रह्मास्त्र का इस्तेमाल करने जा रही है। बीते पांच साल में सरकार से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले को पार्टी सार्वजनिक करने वाली है। कांग्रेस की इस चार्जशीट में मुख्यमंत्री समेत दस मंत्रियों पर गंभीर आरोप हैं। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट से पुलिस विभाग में भर्ती में नेताओं के संपर्क को लेकर बड़ा खुलासा करने की बात कही जा रही है। वहीं सरकार ने जिन विभागों में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की तैनाती की थी, उनके नाम भी इस चार्जशीट में शामिल किए गए हैं। मुख्य तौर पर जल शक्ति, उद्योग और लोक निर्माण विभाग, स्वास्थ्य और पुलिस विभाग संभालने वाले मंत्री कांग्रेस के सीधे निशाने पर आ गए हैं।
हिमाचल के शीतकालीन स्कूलों में नवंबर में होगी वार्षिक परीक्षाएं, दस तक देनी होगी रिपोर्ट। जय हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अधीन आने वाले शीतकालीन अवकाश वाले स्कूलों एवं विद्यालयों की कक्षा तीसरी, पांचवीं और आठवीं की वार्षिक परीक्षाएं नवंबर के अंत से शुरू होंगी। शीतकालीन अवकाश वाले विद्यालय किन्नौर और लाहौल स्पीति जिला में आते हैं। इन जिलों के स्कूलों में नवंबर व दिसंबर माह में वार्षिक परीक्षाएं हो जाती हैं। इन स्कूलों की तीन कक्षाओं की वार्षिक परीक्षाओं के समय पर संचालन के लिए हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने संबंधित प्रारंभिक शिक्षा उपनिदेशकों और निजी स्कूलों के मुख्य अध्यापकों व प्रधानाचार्यों से विद्यार्थियों का रिकॉर्ड व प्रश्न पत्र मुद्रण व वितरण के लिए शुल्क मांगा है। चूराह में कांग्रेस प्रत्याशी के काफिले संग निकली गाड़ियों के तोड़े शीशे। जो जिला चंबा के चुराह हलके से पर कांग्रेस प्रत्याशी यशवंत खन्ना के काफिले के वाहनों के गत रात्रि शरारती तत्वों ने शीशे तोड़ दिए। इस घटना को लेकर कांग्रेस प्रत्याशी की ओर से पुलिस में शिकायत दर्ज करवा दी गई है। हिमाचल पंजाब के सीमावर्ती स्टोन क्रेशर पर छापे, मालिक में हड़कंप। जय प्रदेश में विधानसभा चुनावों को लेकर आयकर विभाग ने मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए अवैध नकदी के उपयोग को रोकने के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। आयकर विभाग के जांच विंग की टीम ने शुक्रवार को हिमाचल प्रदेश और पंजाब के सीमावर्ती जिला पठानकोट में खनन और स्टोन क्रेशर कारोबार में शामिल लोगों के ठिकानों पर छापेमारी की है। आयकर विभाग की टीम ने पठानकोट में अचल संपत्ति व्यावसायिक से संबंधित परिसर, जो खनन और अन्य गतिविधियों से उत्पन्न बेहिसाब नकदी के लिए सिंक प्रदान करने का संदेह है, उसको भी कवर किया है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए इकतीस अक्टूबर तक करें आवेदन। जय इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू ने जुलाई 2022 सत्र के लिए IGNOU UG, PG, master degree, bachelor degree तथा डिप्लोमा, पीजी डिप्लोमा कार्यक्रम में प्रवेश की अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर तक बढ़ा दी है। वहीं इच्छुक अभ्यर्थी इग्नू की वेबसाइट पर 31 अक्टूबर तक ऑनलाइन पंजीकरण करवा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए प्रदेश भर में स्थित इग्नू अध्ययन केंद्रों इग्नू क्षेत्रीय केंद्र शिमला के दूरभाष zero one seven seven two six two four six one two एवं two six two four six one six पर संपर्क किया जा सकता है। हर घर नल हर घर जल के दावे, फिर भी कई गांव प्यासी। जय नैना टिक्कर पच्छाद विधानसभा क्षेत्र ऐसा क्षेत्र है जहां एक पत्थर उठाओ तो हजार समस्याएं सामने उजागर होती है। सरकार तथा सरकार के नुमाइंदे की माने तो पच्छाद का विकास इतना कभी नहीं हुआ जितना इन पाँच वर्षों में हुआ है, परंतु धरातल पर सच्चाई कुछ और ही है। यहाँ विकास तो दूर, ग्रामीणों को मूलभूत सुविधा भी मुहैया नहीं हो पा रही है। कहते हैं कि जल ही जीवन है, परंतु पच्छाद वासियों का जीवन शायद कोई अहमियत नहीं रखता, जिस कारण सरकार यहाँ पानी की आपूर्ति नहीं करवा पाई है। सरकार ने हर घर नल हर घर जल के तहत कई दावे किए। प्रदेश भर में इस योजनाओं के तहत पानी के कनेक्शन दिए गए, परंतु धरातल पर सच्चाई यह है कि लोग पानी के लिए दर बदर भटक रहे हैं, परंतु सरकार तथा सरकार के नुमाइंदे गहरी नींद सोए हुए हैं, जिसका विपरीत असर इन विधानसभा चुनावों में देखने को मिलेगा।
दल बदलू नेताओं को सबक सिखाएगी जनता। जे नालागढ़ भी क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी हरदीप सिंह बाबा ने चुनाव प्रचार अभियान के तहत शुक्रवार को गांव सोड़ी गुलाबपुरा, सोड़ी गुजरा, मैनीवाल शिव मंदिर, हटड़ा, नवाग्राम, झाझरा, कोटला काला, रतोयोड़, पटेला का दौरा किया और नुक्कड़ बैठकों के जरिए जनता से विकास के नाम पर वोट की अपील की। उन्होंने कहा कि नालागढ़ से भाजपा के प्रत्याशी कांग्रेस को मिल रहे भारी समर्थन से बौखला गए हैं, इसलिए अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं। वहीं बाबा ने कहा है कि नालागढ़ की जनता ने तय कर लिया है कि विकास के मोर्चे पर नाकाम रहे विधायक को इस मर्तबा करारी हार का स्वाद चखाएंगे। सीआरपीएफ में निकली बम्पर वैकेंसी, बारहवीं पास उम्मीदवार कर सकेंगे आवेदन। जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने खेल कोटा के तहत ग्रुप सी में हेड कांस्टेबल के 322 पदों पर भर्ती निकली है। इनमें दो सौ सत्तावन पुरुष उम्मीदवारों के लिए और पैंसठ महिलाओं के लिए होगी। भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने के लिए उम्मीदवार केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की आधिकारिक website C R P F G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने के लिए उम्मीदवार को बारहवीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा वैकेंसी से संबंधित खेल में व्यक्तिगत या टीम स्तर पर राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा में पदक प्राप्त किया होना जरूरी है। पूरे देश में एक जैसी पुलिस यूनिफॉर्म, राज्यों के गृह मंत्रियों की बैठक में प्रधानमंत्री ने दिया सुझाव। जी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी राज्यों के पुलिसकर्मियों के लिए one nation one uniform policy का सुझाव दिया है। पीएम हरियाणा के सूरजकुंड में चल रहे गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर के समापन समारोह को वर्चुअली संबोधित कर रहे थे। वहीं श्री मोदी ने कहा कि देश बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और उतनी ही तेजी से नई चुनौतियां भी सामने आ रही है। अनुराग ठाकुर ने सीएम केजरीवाल पर साधा निशाना, बोले मौलवियों को पैसा, पुजारियों को क्यों नहीं। जे केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने शनिवार को शिमला में कांग्रेस पार्टी पर जुबानी हमला बोला। उन्होंने प्रेस वार्ता में कहा कि कांग्रेस के नेता भ्रष्टाचार में डूबे हैं। वहीं भाजपा के पास आठ साल की केंद्र व पाँच साल की राज्य की सरकार है। हम विकास करते थे, कांग्रेस विरोध करती थी। कहा कि भाजपा प्रदेश के सभी अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में विजय संकल्प अभियान चला रही है। उन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस और आप भ्रष्टाचार में डूबी है, जबकि भाजपा ने ईमानदारी से विकास कार्य करवाए हैं। चलिए वह चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। जयराम सरकार के खिलाफ बीस पन्नों की चार्जशीट लाई कांग्रेस, नौकरियां बेचने सहित ये है आरोप। जय हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस जयराम सरकार के खिलाफ चार्जशीट लाई है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पवन खेड़ा, राष्ट्रीय प्रवक्ता अलका लांबा, नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री व प्रचार समिति के अध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू की मौजूदगी में इसे सार्वजनिक किया गया। कांग्रेस ने बीस पन्नों की चार्जशीट जारी की है। वहीं कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि भाजपा के तीन भाई हैं, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और महंगाई, जो वादे थे झूठे साबित हुए हैं। घोषणा पत्र उठाकर देख लें, दस बिंदुओं में से एक भी पूरा नहीं हो पाया है। पेपर लीक में भाजपा शासित राज्यों में कंपटीशन चल रहा है। पवन खेड़ा ने कहा कि महिलाओं, बागवानों, कर्मचारियों से वादा किया, हर आरोप की जांच होगी और कार्रवाई होगी। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त हुआ। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.